Niku की रसोई में आज आपका स्वागत है। मैं आज आपको बताती हूँ पोहे बनाने की विधि, जो एकदम टेस्टी और आसान तरीके से। तो उसके लिए मैंने लिए हैं आधा के जी पोहे, जो इनको थोड़ी देर के लिए मैं गीला कर देती हूँ। इनको ऐसे भिगो दूँगी पानी से। ये पूरे गीले हो गए हैं और फिर पानी निकलने के लिए इसको थोड़ी देर के लिए ऐसे ही छोड़ दूँगी मैं। ये हो गए गीले, चलनी में डाल दिया जिससे पानी में निकल जाएगा, इसमें कुछ होगी नमी वो भी। और ये लिए मैंने इसके छोंक के लिए कड़ी पत्ता, हरी मिर्च कटी हुई, प्याज कटी हुई और ये टमाटर, सौंफ है, नमक खाना खाने वाला सादा, ये हल्दी है, ये जीरा है, ये मिर्ची है लाल। और बाद में सर्व करते हैं उस टाइम के लिए मैंने लिए ये मूंगफली है, ये थोड़ा वो इसका मसाला है, ये नमकीन है, ये थोड़ी चीनी है।
यह नमकीन।
तो इसकी विधि बताती हूँ अभी आपको। ले लिया है मैंने फ्राई पैन, ये हो गया मेरा तेल गरम। मैं इसमें डाल देती हूँ थोड़ा जीरा, ये है थोड़ी राई, ये मैंने डाल दिए इसमें छोंक में राई, जीरा और कड़ी पत्ता। ये जीरा पक के तैयार है। अब थोड़ी प्याज डाल देती हूँ छोंक में, प्याज डाल दिए, ये मिर्ची डाल दी मैंने। ये मीडियम फ्लेम पे थोड़ी देर के लिए पका लेती हूँ इसको। तब तक इन पोहे के अंदर ही मैं एक चम्मच मिर्ची पाउडर मिलाती हूँ, एक चम आधी चम्मच हल्दी पाउडर और आधी चम्मच ये नमक। ये सारी चीज़ें मैं मिक्स कर लेती हूँ। ये मेरा इस तरह से पक के ये रेडी हो गया है।
मम्मी।
डाल रही हूँ इसमें मूंगफली की गुलियाँ जो छिली हुई होती हैं, इसको थोड़ी देर के लिए भून लेती हूँ। थोड़ी डालती हूँ मैं टमाटर कटी हुई, थोड़ी ऊपर से सर्व करने के लिए रखती हूँ। ये मैंने थोड़ी सौंफ डाल दी है इसमें। इसमें कुटा हुआ लहसुन है, रेडी है। अब डालती हूँ इसमें भिगे हुए पोहे, थोड़ा पोहे का मसाला। अब ये थोड़ी डाल रही हूँ इसमें चीनी, दो छोटी चम्मच डाल रही हूँ इसमें कटी हुई टमाटर लाल। ये है कटी हुई प्याज, ये लिए मैंने नमकीन, और
ये कहाँ गया था लेकिन।
ये इसमें थोड़ा नींबू निचोड़ देती हूँ। अब ये बनके मेरे पोहे एकदम तैयार हैं। खट्टा मीठा स्वाद, पाँच मिनट में पोहे बनके तैयार। आप भी एक बार ट्राई करके देखना, और मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना। Thank you.